मेरे पीछे आपको Bank Nifty का नियर मंथ फ्यूचर का चार्ट दिखेगा, इसमें वीकनेस अभी भी बन रहा है। और वीकनेस किस वजह से है? तो कोविड जिस तरीके से केसेस बढ़ रहे हैं और लॉकडाउन की तरफ जैसे सिटीज एक एक करके जा रहे हैं, वैसे मार्केट में फियर और बढ़ते जा रहा है, अनसर्टेनिटी और बढ़ते जा रही है और उसके वजह से ये वीकनेस हमें चार्ट पे दिख रहा है। अब Bank Nifty के लिए हमने इमीडिएट जो लेवल वॉच करनी है वो 30917 की है। ये सपोर्ट है, आज की कैंडल के लो से ये बनता है। अब ये सपोर्ट के नीचे एक इंपॉर्टेंट लेवल है 30451 की, और ये कब की है? तो ये मंडे के दिन जो लो बना था वो लो है। तो 30917 अगर ब्रेक होता है तो वीकनेस कंटिन्यू होगा अगले सपोर्ट्स तक, यानी 30610 और 30451 तक। ये 30451 की लेवल जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये अगर ब्रेक हो जाती है तो नीचे 29,661 ये अगली लेवल है, यानी 700 से 800 पॉइंट का फॉल हमें Bank Nifty में देखने को मिलता है। तो इसलिए सपोर्ट लेवल्स क्लोजली ट्रैक कीजिए। मेरे पीछे आपको Nifty का नियर मंथ फ्यूचर का चार्ट दिखेगा, इसमें भी सपोर्ट लेवल हमने वॉच करनी जरूरी है। बहुत बार ये सपोर्ट लेवल्स को टेस्ट करने नीचे आ रहा है। अब जब कब प्राइस ऐसा करता है तब ऐसा होता है कि वो आगे जाते हुए वो सपोर्ट ब्रेक कर देगा, लेकिन जब तक ब्रेक नहीं होता है तब तक टेंशन वाली बात नहीं, लेकिन वॉच करना जरूरी है और क्लोजली वॉच करना है। तो इमीडिएट सपोर्ट जो बनता है वो 14,225 की लेवल पे है और दूसरा जो सपोर्ट है वो 14,213 है। तो ये सपोर्ट रेंज जो है 225 से लेकर 213 का, ये हमने वॉच करना जरूरी है। ये अगर ब्रेक होता है तो उसके नीचे एक 400 पॉइंट का, 400 से 600 पॉइंट का फॉल हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगला जो सपोर्ट है वो सीधा बनता है 13,800 और 13,666 के लेवल्स पे ये यहाँ पे जो कैंडल बनती है ये सपोर्ट्स हैं। तो सपोर्ट लेवल क्लोजली ट्रैक कीजिए। जब तक ऊपर के रेजिस्टेंसेस ब्रेक करके ऊपर नहीं चलता है तब तक हमें अपवर्ड्स अपसाइड नहीं देखने को मिलेगा। फिलहाल सपोर्ट्स ट्रैक करने जरूरी है। एक चीज ध्यान में रखिए, पैनिक ना करें। पैनिक करोगे तो गलत डिसीजन लोगे। पैनिक ना करें। आपके जो इंडिविजुअल स्टॉक्स हैं वो इंडिविजुअल चार्ट्स, उनके उनके चार्ट्स पे ट्रेंड, स्टॉप लॉस, ये सारी चीजें ट्रैक कीजिए। मेरे पीछे आपको LUPIN का चार्ट दिखेगा। अब यहाँ पे देखिए ये रेड कलर की दो हॉरिजॉन्टल लाइंस जो यहाँ पे प्लॉट कर दिए 1100 और 1122, ये इंपॉर्टेंट लेवल्स बनती है। सितंबर 2017 को ये प्राइस ये लेवल के नीचे आ गया, तब से ये ऊपर नहीं जा पाया। बहुत बार कोशिश की, आप यहाँ पे देख सकते हैं कंटिन्यूअसली बहुत बार कोशिश की, लेकिन 1100 और 1122 का रेजिस्टेंस ये स्टॉक क्रॉस नहीं कर पाया है। फिलहाल ये उसके नीचे ही ट्रेड कर रहा है, एक 10-11 रुपया नीचे है 1100 से। तो ये लेवल इंपॉर्टेंट है, ये वॉच करना जरूरी है। पिछले 3-4 साल का ये रेजिस्टेंस है। ये अगर ब्रेक कर देता है तो ऊपर में जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो अगला वाला रेड कलर का जो हॉरिजॉन्टल लाइन है 1229, यानी 1122 अगर ऊपर में ब्रेकआउट जनरेट करता है तो 1229 तक भागेगा, उससे आगे भी जा सकता है, लेकिन पहला उसका जो टारगेट होगा वो 1229 होगा। इसलिए ये लेवल्स को क्लोजली वॉच करना है और ध्यान रखिए वैलिड ब्रेकआउट पे ट्रेड लेना है। आप अगर मेरे ब्रॉडकास्ट में है तो मेरे तरफ से तो आपको अपडेट मिल जाएगा, अगर आप नहीं हैं तो आपने ये ब्रेकआउट सावधानी से देखना है बिना भूले। 1100 और 1122 का इमीडिएट रेजिस्टेंस। ये है आज की अपॉर्चुनिटी और एक बढ़िया सा चार्ट आपके लिए LUPIN. आपको अगर मेरे तरफ से सीधे अपडेट्स चाहिए व्हाट्सएप पे, प्लस आपको अगर आपके स्टॉक रिलेटेड क्वेरीज डिस्कस करनी है मेरे साथ, सीखना भी है बढ़िया सा टेक्निकल एनालिसिस, ये सारी चीजें मेरे मेंटरशिप प्रोग्राम और हैंड होल्डिंग में हो जाती है। आपको अगर ये ज्वाइन करना हो तो यहाँ पे मेरा नंबर दिया है, इस नंबर पे आपका इंटरेस्ट मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, मेरी टीम आपके कॉन्टैक्ट में आ जाएगी और आपको तुरंत एनरोल करा लेगी। ध्यान रखिए ये पेड प्रोग्राम है आपके लिए। फ्री वाला जो है ये यूट्यूब चैनल है, ये जो मैं वीडियोस बनाता हूँ ये आपके लिए होते हैं ताकि आप यहाँ से सीख सके, प्लस अपॉर्चुनिटीज भी आपको जानकारी हो। ये वीडियोस आपको किस तरीके से मदद करते हैं, किस तरीके से आपको इनसे बेनिफिट होता है, ये इस वीडियो के कमेंट में जरूर लिख के भेजिए। ये वीडियो भी अगर आपको पसंद आया हो तो इसे थम्स अप दीजिए, आपके दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। आपने मुझे इस वीडियो में ज्वाइन किया इसलिए आपका धन्यवाद। आपका Mandar Jamsandekar.